रावपूरा पुलिस ने नाइट पैट्रोलिंग के दोरान जनरल पोश्ट ऑफिस के पास चोरी को अंजम देने निकले वैसे दो चोर बदमाशों को रंगे हाथों पकरते हुए चोरी को नाकम बनाया तो वही पुलिस को देख पुलिस पर हमला करते हुए चोर बदमाशों न बढ़ रही ठंड के दोरान और दिवाली की छुटियों के दोरान काफी सफल चोरी को अंजाम देने की गटनाय प्रकाश में आ चुकी तो वही कई बार पुलिस के हाथों पकड़े जा चुके हो वैसे चोर बदमाशों की भी गटना प्रकाश में आई है। रावपूरा विस्तार खारी वाव रोडपर चोरी के इरादे से दो चोर बदमाशों ने पुलिस पर हमला किया था। आने के साथ दोनों पुलिस जवान द्वारा उस दिशा में तलाशी जारे की गई जहां दो चोर बदमाशों को दर्वाजी के पास ताला तोड़ते हुए पाया गया। दोनों पुलिस जवानों द्वारा दो चोर बदमाशों को पकड़ने की कुशिश करते हुए चोर बदमाशों द्वारा पुलिस पर हमला किया गया। जहां चोरों द्वारा किये गए हमले में सला उद्दिन और सुनिल मकवाना को दोनों को चोड़ भी पहुँची है। तो वही बावजुद अपनी हिमत पूर्ण चोर बदमाशों का सामना करते हुए पुलिस ने जपाचपी करते हुए चोर बदमाश वैसा जो गिंदर सिं तिलोक सिंग भागने में सफल साबित हुआ था। पुलिस द्वारा समगर गटना का रिकर्शक्सन करवाते हुए आज स्थल पर लाने के साथ रिकर्शक्सन करवाय गया। तो वही पुलिस ने जारी की सगन तैकिकात में चोर अपरादी ने कबूलात की थी कि अभी तक दो दोनों द्वारा दस से भी अधिक सफल चोरी को अंजाम दिया गया है। दोनों नामचीन और रीडे गुनेगार है। पुलिस द्वारा चोरी में मारपिट किये गए वैसे पुलिस जवान को ततकान रूप से इलाजी प्रक्रिया दी गए थी। जाहिसी बात है कि दूरी पर ही ये चोरी को अंजाम दिया जा रहा था। तो वही पुलिस द्वारा दो में से एक चोरवतमाश को पकड़ने के साथ सगन देखिकात जारी की गई है।